गाइस करेंट अफेर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ भी शेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 26 जुलाई तक के सभी इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स कवर करने वाले हैं हम इसे के तरह आप इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखेग या फिर फर्स्ट कोमेंट में मिल जाएगा आपको बता दे इस वन्जियर मेंबर्शी प्लान के तरह जितना भी हमारा PDF कॉंटेंट है वह हम आपको एक साल तक प्रोवाइड कराते हैं जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं प्रिंट आउट भी निकल वा सकते हैं इसके लिए आप करेंट अफेर्स फंडा एप को यूज कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वैब लोगिन भी कर सकते हैं कोई भी आपका एक्जाम हो बैंकिंग एससी रेलवे या फिर स्टेट पीसियस जहां पर भी जन्रल अवेडिनेस या करेंट अफेर् है तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस पीडियाफ कोड़ से संबंदित तो आप कमेंट बुक्स में वश्य लिखेगा चले फिर करते हैं सुरूबात इस वीडियो सेशन की हमेशा की तरह सबसे पहले आचा कोश्यन देख लेंगे और महत्वपूर्ण कोश्यन है कई बार एक्जाम में पूछा जाता है रामसर साइट लोनार लिक इस लोकेटेट इन विच स्टेट पूछ रहे हैं कि रामसर साइट लोनार जील किस राज्य में इस्तित है ओप्शन से दिया प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मैं टेलीग्राम पर जूरूर जोन कर लिए करन्ट अफेसे स्टेटीजी के संबंदित जो भी कोश्यन्स होते हैं वह हम आपको प्रोवाइट कराते हैं टेलीग्राम चैनल पर वट इस इंडिया स्टेंग इन लेटेस्ट फीफा मैंस वर्ड रैंकिंग्स नवीन तम फीफा पुरूस विश्व रैंकिंग में भारत का इस्थान क्या है ओप्शन्स आपके सामने है और सही आंसर ऑप्शन ए है 99 आपको जाना चाहिए हाल ही में फीफा ने मैंस वर्ड रैंकिंग्स जारी की है और इस लेटिस्ट अपडेट में भारत की रैंकिंग 99 है बारत की फुटबोल टीम को बुलू टाइगर्स बोलते हैं इन्होंने हाली में इंटर कौटिनेंटल कप और S.A. F.F. चैंपेंशिप यानि की साउथ एशिया फुटबोल फेडरेशन चैं 60 citком में प्राप्ट की थी आपको बता दें अगर हम ऑवरॉल देखें तो अरजेंटी ना की टीम पहले नंबर पर है दूसरे नंबर पर फर्रांस है ब्राजीर तीसे नंबर पर है चोत्य नंबर पर इंग्हरंड बेल्जिय नंबर पर है और क्रोशिय कंशिय चटे नंबर मध्यप्रदेश आपको जानना चाहिए कि मध्यप्रदेश के खजुराओं में फिफ्थ हेलिकॉप्टर एंड इस्मॉल एरक्राफ्ट सम्मिट हाली में और्गनाइज की गई है इस सम्मिट को यूरियन मेंस्टर फॉर सिविल अवेशन और इस्थील जोगी राधित्य सिंध द्वारा इनुग्रेट किया गया है यह सम्मिट मिश्टर फिविल एवेशन गवर्मेंट ऑफ मध्यप्रदेश परवांस लिमिटेड एंड फेटरेशन और इंड इंडियन चैंबर्स आपको यूरियन की द्वारा और्गनाइज की गई इस सम्मिट का थीम रहा रीचिंग किस साइकलिस्ट ने 2030 2D फ्रांस का किताब जीता है यह महत्पूर्ण कोश्चन है बैंक के एकजाम में तो कई बार देखा जाता है कि 2D फ्रांस पूछ लेते हैं तो सही आंसर इसका ऑप्शन दी है जोनास विंगेगॉर देखे 2030 का 2D फ्रांस यह 110वा एडिचन रहा है इस 2D फ्रांस का पहले तो आपको यह मालू होना चाहिए कि 2D फ्रांस किया है तो साइकलिंग इवेंट यह होता है यह बिलबाव इस्पेन में शुरुआ एक जुलाई को और इसकी जो फाइनल स्टेज है यह चैंप्स एलिस पैरिस में 23 जुलाई को संपन होई आपको बता देंडिंग चैंपियन यानि कीनी के पास पहली भी टाइटल था डेनमार्क के है यह जोनास विंगे कॉल इनकी टीम है जुंब विस्मा इन्होंने टाइक टाइटल जीता है सेकेंड यह इनरो ठीक है तो दूसरे बार इन्हो टु क्रोस नोर्थ चैनल नोर्थ चैनल पार करने वाले विस्व के सबसे कम उम्र के व्यक्ति कोन बन गए हैं आपको जाना चाहिए मुंबई के हैं अन्शुमन जिंग्रान यह एक ओपन सी स्वीमर है और यह यंगेस्ट परसन बन गए हैं वर्ड में जिन्होंने नोर्थ साल 125 इनकी एज है इसमें एचीव की हैं इसी एचीवमेंट के साथ अब अन्शुमन जो है गिनीज वर्ड रिकोर्ट के भी काभी लोगे हैं और यह एक सो चोदवे परसन हैं जिन्नों इस चैनल को क्रॉस किया है निश्व सैन्तालिस के बात से नोर्थ चैनल के घरम बात कर होती हैं और टाइट्स एंड करेंट्स हैंना हाई करंट्स यह सब जो है थोड़ा परिशान करते हैं स्विमर्स के लिए तो इसलिए बहुत बढ़ी अचीवमेंट है ऊप्षिंग्रेसिंग फेस्टिवल वाला सलीब्रेटेंड इन विच इस्टेट के स्राज्य में मना आए गया ओप्शनस आपके सामने हैं सही यह आंशर ऑप्षन डी है अरुनाचल परदेश देखे चैचिंग ग्रेशिंग फेस्टिवल यह जो लोकल ग्रेशियर्स होते हैं तवांग रीजन के इनके द्वारा मनाया जाता है जो बुमला पास है अरुनाचल परदेश उस एरिया में आपको बता दे यह जो मॉंपा लाइफ स्टाइल है या अंब ग्रेश यह जो है नहीं जो बकरी वगश्य लोगे लुगे लुगे तो एक जगए से दूसरी जगए लेजाते हैं जहां पर करास के मैदान होते हैं तो वांपर उनको ग्रेशिंग लगेर हो तो यह यह फेस्टिवल उरुनाचल प्रदीश से सम्मझ्दित है अच्रा हाली में एक और मैत्पूर्ण फेस्टिबल 16 जुलाई को मना गया उत्राखंड में इसका नाम है हरिला हरिला मतलब डे ओफ गृरीन नाम सी पर चल रहा है हरिला स्रावन के महीने में मनाया जाता है लोर्ड शिवा इन गॉर्ड इस पारवती को वर्शिप करने से संबंदित है और पूरे उत्राखंड में खासकर कि कुमाउरीजन में ये मनाया जाता है इस स्टेट में हॉलिडे भी रहती है इसकी स्टेट हॉलिडे तो ये भी पूछ ले जाता हरिला विश टाइफून में लैंड फॉल इन साउथ इस्टर्ण चाइना दक्षिन पुरी चीन में किस त तबाही मचाई है लगबग दो लाग तीसे जार लोग डिस्प्लेज हो गए हैं अपने घरों से खासकर कि जो टाइवान का गवांग तोंग प्रोविंस है यहां पर इसने काफी हार्ड हीट किया है एक सो चो एक सो चालिस किलोमेटर पर आर की स्पीट से विंड्स यहां प फिलिपिन्स ने इस नाम को दिया है तालीम इसका मतलब होता है अशार्प और कटिंग एच नाग्दा हैस बीन डिकलियर्ड ऐसना 54 डिस्टिक औफ विच स्टेट नाग्दा किसरा जगा चोगनवाजिला कोशित किया गया है ऑप्शन सापके सामने हैं सही आंसर ऑप्शन है मध्यप्रदेश मध्यप्रदेश के चीफ मिस्टर सीवराज सिंग चुहान ने अनौंस किया है कि उज्जयन में जो एक तैसीर है नाकता यह जल्द ही एक डिस्टिक बन जाएगा भी बना नहीं है अभी केवल एनौंसमेंट की गई है इस से पहले हमने देखा था कि सीव मौगंज और दूसरा नाकता मध्यप्रदेश की बात करते हैं तो गवर्णर मंगो भाई सी पटेल है कैवटल भोपाल है विच यूनियन मिस्टर डिलीजड स्वच्था स्वच्था क्रोनिकल्स टास्फोर्मेटिव टेल्स फ्रॉम इंडिया किस केंद्र मंत्री ने स्वच बातनकारी कताएं भारत से कालोकारपन किया है वो उप्शन आपके सामने सही आंतर उप्शन डी है गजेंद्र सिंग सेखावत देखें यूनियन मिस्टर अफ जलसक्ती हैं गजेंद्र सिंग सेखावत इन्होंने हाली में एक 75 OTF प्लस बैस्ट प्रैक्टिस यानि कि 75 इस बैस्ट प्रैक्टिस का एक कंपाइलेशन एक बुक इन्होंने जारी की है किस तुरान नेसल कॉंफरेंस ऑफ रूरिल वास्ट पार्टनर्स फोरम के तुरान जोगी नई दिल्ले में आज़ित की गई यह कंपेडियम या फिर आप एक तरह की बुक कह सकते हैं इसका तो इसमें यह जैसे परिपेर कर रहें तो एथिक्स सब्जेक्ट होता है तो एथिक्स में एग्जाम्पल् देने पड़ते हैं आपको इस तरह के तो वहाँ पर यह बुक्स जो है काफी मैट पूर्ण हो जाती है वैसे तो हम लोग के लिए तो इतना कुछ नहीं है ना लेकिन अगर आप में से कोई लोगों ने अपने आप इस तरह के एफ़र्ट्स किये तो यह एथिक्स में आप एक्जामपल बनाकर लिख सकते हैं कि यह कंपेडियम डेवलप की गई है सुच भारत मिशन ग्रामीन आई-ई-सी टीम के द्वारा कि इस राज्य सरकार ने मिशन सकती स्कूटर योजना को मंजूरी दे दी है ओप्शन्स आपके सामने हैं सही अंसर उप्शन भी ओडिशा आपको जाना चाहिए उडिशा के बिनिट जिसका नेतर उतर चीफ मिश्टर नवीन पटनाय करते हैं इन्होंने निमिशन सकती स्कूटर योजना को एप्रूव कर दिया है जिसके तहत यदि स्कूटर लेना चाहते हैं जो बेनेफिशरी इसमें जो लावारती है यदि वो स लग का बैंक लोन वो लेंगे तो उसमें जो हैं इंट्रस्ट सब्वेंशन को प्रवाइट करा जाएगा इंट्रस्ट सब्वेंशन मैंने हाली में आपको दो तीन दिन पहले अच्छे से बताया था तो इसमें लगबग 75,000 SHG को फायदा मिलेगा वहीं एक लाग लोग को फायदा मिलने वाला है तो दोनों ही ये उडिसा संबंदित न्यूज है उडिसा की बात करते हैं कैपिटल भूविनेश्वर है गवर्णर गनिश इलाल है किस राजे ने महिलाओ के लिए ससक्त महिला रिन योजना सुरू की सही आंसर ऑप्शन डी हिमाचल परदेश देखी हिमाचल परदेश के चीफ मिस्टर सुक विंदर सिंग सुकू इन्होंने एक कोलेटरल फ्री यानि कुछ भी गिरिवी रखना यह जूरत नहीं है इस तरह का एक लोन इसकी महिलाओ के लिए लोंच के इसका नाम है ससक्त महिला रिन योजना यहीं हिमाचल परदेश स्टेट कोपरेटिव बैंक एच पी एस सीवी का इनिशेटिव है इसमें जो भी महिला हैं अपने जो एंट्रेप्रेणर बनना चाहती हैं इंट्रेणर ड्रीम्स क ले सकती हैं साथ ही हिमाचल परदेश के सीम ने आपता रात कोश 2023 वेबसाइट पी लोंची है ताकि जो डिजास्टर अफेक्टेड पीपल हैं राज्य में उनको साहेता प्रवाइट की जा सकी हैं दोनों ही करन्ट अफेर्स हिमाचल परदेश से संबंदित हैं हिमाचल पर इस्टूडेंट्स टू लिव क्योएस बैस्ट इस्टूडेंट्स एटीज दोचार चोबिस के नजार चात्रों के रहने के लिए सबसेच शहर कौन सा है ऑप्शन आपके सामने हैं सही आंसर ऑप्शन सी लंडन है तो टॉप त्री आप देख सकते हैं मैंने इस रिपोर्ट साइमेंट्स के द्वारा तो इसमें जो बैस्ट अर्बन डेस्टिनेशन से इंटरनेशन इस्टूडेंट्स के लिए वह सिटी यहां पर बताई गई है टोप 10 सिटीज के अगरम बात करते हैं तो लंडन टोप पर है फिर टॉक्यो है फिर सियोल है फिर मेलबर्ण है फिर म् सिटीज का जारी किया है जिसमें की 160 प्रीमियर एजुकेशनल डेस्टिनेशन को रैंकिंग दी गई है 26 new entries है इसमें अगर हम भारत की और से बात करें तो मुंबई इसमें बेस्ट इंडियन सिटी है इस्टूएंट्स के लिए और हाला कि ग्लोबल रैंकिंग मुंबई की 108 भी है पर भारत में बेस्ट है मुंबई के बाद फिर डेली है जैसे ग्लोबल रैंकिंग 132 है फिर बैंगलोर 147 भी रैंक है चेंड नहीं 155-160 की बीच में है यह टोप इस्टूएंट डेस्टिनेशन है लैटीन अमेरिका में 34 पोजिशन पर है कैप टाउन एफ्रिका में टॉप पोजिशन पर 86 और मिडिल इस्ट में बात करें तो दुबाई हाइस फ्रेंग सिटी है 54 पोजिशन पर है वाट इस नेम ऑफ दा कुईज लॉंच पाइदा इंडियन नेवी भारतिय नोशेन द्वारा शुरू की गई प्रश्ण तरीगा नाम किया है सही आंसर ऑप्शन यह है जी टॉंटी तिंग है इंडियन नेवी ने हाली में जी आंडियन नेवी कुईज काई जी टॉंटी सेक्रटेश्ट्र हुगा है जेकिश ओंच क्रशा है आपको बता दे हैं दो लेवल पर है ये नेस्टन राउंड एंड इंटरनेस्टल रांड वू हैस्वीन अपॉंटेट एस तब्रेंड अमबेस्टर ओफ आई सी सी वर्ड कप टॉंटी टॉंटी त्री इस वर्ड कप के बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं देखे जो वर्ड कप है ये भारत में खेला जाएगा 10 venues में 10 teams इसमें participate करेंगे 10 तेश इसमें participate करेंगे 5 October से 19 वंबर के बीच में और ये largest cricket world cup ever होने वाला है opening and final जो matches है ये नरेंदर मोदी स्टेडियम एहमदबाद में खेले जाएंगे एहमदबाद के लावाद चिन्नाई और बैंगलोरू, डेली, नरमशला, हैदरबाद, कोलकाता, लगनव, मुंबई एंड पूने भी venues में सामिल है भारत और पाकिस्तान का match इसमें 15 October को होने वाला है एहमदबाद के जिम्रेंदर मोदी स्टेडियम में हाला कि इससे पहले बारत का जो campaign है वो 8 October को शुरू हो जाएगा चिन्नाई में Australia के अगेंस्ट विच इंडियन ओरीजन इस्कूल कर्ड वोन ब्रिटिस प्राइमिस्टर्स पॉइंट ओफ लाइट आवार्ड किस भारत के मोल की स्कूली चात्रा ने ब्रेटिस प्राइमिस्टरी पॉइंट ओफ लाइट प्रुसकार जीता है सही आंसर ओप्शन भी है मौक्ष रोई देगे साथ साल की इंडियन ओरीजिन इस्कूल कर्ड है जिरोंने युनाइट नेशन्स सस्टेनेबिल्टी इनिशेटिव अगेंस्ट माइक्रो प्लास्टिक पॉलूशन में वोलिम्टरिंग करना सुरू कर दिया था वो भी तीन साल की एज में इन्हें ब्रिटिस प्राइम मिस्टर्स पॉइंट्स ओफ लाइट अवार्ड से सम्मानित किया गया है मौक्ष रोई को ये अवार्ड डिप्टी ब्रिटिश प्राइम मिस्टर ओलिवर्ड दाविन के द्वारा दिया गया है मौक्ष रोई है फो है अवार्ड चेंपियन ऑफ हेल्थ केर इंवेशन ऑवार्ड से किसी जम्मानित किया गया है एमेरिश बाबुलाल एमी बेरा या फिर एमे बेरा आपके सकते हैं एक इंडियन अमेरिकन कॉंगरेस्मैन है इन्हें हेल्थ केर लिडर्शिप काउंसिल्स का चैंपियन ओफ हेल्थ केर इनोविशन अवार्ड दिया गया है यह award इनको high quality affordable healthcare प्रोवाइट कराने के लिए दिया गया है और यहाँ पर एक message आया है premium सन्नी का और मुझे बहुत अच्छा लगा इस message को पढ़कर क्योंकि देखे आप student को नहीं समझ सकते कि वो किस condition से है न और किस तरह से अपने साधन जुटा रहा है किस तरह से अपने लिए यह सब available करा रहा है कि हाँ वो पढ़ सके तो अगर इस तरह के comments आते हैं कि बच्चा जो है फर्स्ट एवर फोरेंड मिनिस्टर्स मीटिंग ऑफ ता बिम्स्टेक वास हेल्ड इन विश्टेटी बिम्स्टेक विदिश्च मंत्रियों की पहली बैटक किस सहर में जित की गई options आपके सामने सही answer options ही है Bangkok जानेगा फर्स्ट एवर लिखा है पहली बार जो फोरेंड मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई है किससे संब्दित बेओफ बैंकॉल इनिशेटीव और मल्टि सेक्टोरल टेकनिकल एंड एकोनोमिक कोपरेशन आनि की बिम्स्टेक तो बिम्स्टेक क की फोरेंड मिनिस्टर्स की पहली मीटिंग है जो की बैंकॉक थाइरेंड में हाली में अवजीत की गई है बारत की और से एक्टरनल ओफेर्स मिस्टर एस चेशंकर ने यहां पर जो है अपनी उपस्तिती दर्ज कराई है बिम्स्टेक के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले आपको बता दिए एक सेक्टर ड्राइबन कोपरेटिव और्गनाजेशन है छे सेक्टर इसमें जो रिकनाइज किये गए हैं जिनके लिए कोपरेशन करना इन सभी कंट्रीज को तो यह हैं ट्रेट टेकनलोजी एनरजी ट्रांसपोर्ट टूरिज्म एंड फिशुरीज सेक् सब्सक्राइब इसका जो पर्मनेंट सेक्रेटी रेट है यह डाका बंगलादीश में है प्रिविस साइनमेंट कोश्चन्स के आंसरव हम देखने वाले हैं माल दाइजटिस्टिक इंविचिस इंडियन स्टेट वेस्ट पंगॉल पॉर्ट ऑफ इस्पेइन इस दापिटल अच्छा एक बात और बताऊंगा आप पढ़ता है तो आप थोड़ा बहुत यूट्यूब पर देख सकते हैं जैसे कोई जो आपको जानकारी मिले तो वह देखेंगे तो आपको प्लेसिस के बारे में पता चलता है जोग्रफी के बारे में पता चलता है कंट्रीज की कैपि और मुझे भी लगता है कि काफी नोलेज बढ़ी है क्योंकि अलएला कंट्रीज में जाते हैं और कुछ भारत के भी चैनल है तो अच्छा अच्छी जानकारी मिलती है कई चीज़े आपको ऐसी याद हो जाती है वाले यह चैनल नहीं कि फूड ब्लोग चल रहा है कि आज हम प्लेसे कौन से हैं एक आपको इंट्रस्ट बना रहेगा तो कभी आप फ्री टाइम अपने लिए निकाले माइंड को फ्री रखना भी जरूरी है पूरी दिन आप यह नहीं कि पढ़ती ही रहे हैं हालागी कुछ पढ़ती भी रहते हैं पर थोड़ा माइंड को अपना जो ह हां किस सरह से करना है और अपका परंवीर करके हैं अब ना में लड़के का तो अगर्राप देखें हैं आज इसकल को वेस्ट इंडीड में जो अग देश हैं वहाँ पर गूम रहे हैं ठेखा है तो वहाँ पर आपको वेस्ट इंडीड के सारी मश्म्री क्या कैपिटल क्या क्रेंस सी वहाँ पर चलती है यह आप Palace iki Осब याद आते हैं और यह सब भी आपtern लगता है एक international channel देख लीजिए एक national channel देख लीजिए दो मैंने बता दिया आपको यह है ना तो जानकारी आपको मिलती रहती है और काफी यूसफुल आपके लिए रहेगा माइंड को फिरी खना भी जरूरी है जब आप माइंड से फ्री होंगे तब आपका पढ़ने में भी अच्छा मन लगेगा who is currently serving as governor of Punjab पनवाई डाल परोहित there are a total of 17 united nation system and development goals what is SDG no.2 answer is zero hunger currently India has 40 sites in the UNESCO world heritage list and 52 sites in the UNESCO tentative list आप में से कई अस्टेंस में बिलकुल सही answer किया है इसी तरह से आप पाटिस्वेट करते रहें आज के assignment questions हम देखेंगे the movie creation is based on which personality which red bull driver claims the formula one Hungarian Grand Prix who is the smile ambassador for Maharashtra Swach Mukabhyan who has been appointed new chairman of the UP electricity regulatory commission what is the name of the scheme launched by the Madhya Pradesh BJP government which promises to provide a monthly income support of rupees 1000 to women in the 23 to 60 age group तो इन पांचों के answer आप comment box में जर्द दीजेगा जो यह third option है ना इसमें देख लेजेगा यह जो third question है सही से लिखा है ना question सही है देख ली जगा एक बार मैच कर ली जगा तो इन पांचों questions के answer आप दीजेए comment box में और कोशिस किया कीजेगा कि ज्यादा ज्यादा संके हमें आप participate करते रहें साथी current affairs funda को आप telegram पर भी join कर सकते हैं यहाँ पर regular video updates और current quiz आप सभी के लिए डालते रहते हैं साथी discussion group में आप किसी भी question का solution पा सकते हैं दोस्तों हमारे current affairs की playlist दी गई इसको आप जरूर देखें अपने दोस्तों के साथ fellow estimates साथ हमारे current affairs को share आप जरूर करें आज का यह session आपको कैसा लगा comment box में वश्य बताईएगा thank you guys